हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और एक नई वैकेंसी जो है निकली है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कौन सी वैकेंसी है और क्या है इसके लिए, तो सारा कुछ देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा यानी कि जूनियर असिस्टेंट की ये वैकेंसी है। दोस्तों कल भी नोटिफिकेशन आया था और कल मैं हमने आपको एक वीडियो में बताया था कि जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी जो है निकली है यूपी में, तो वो वैकेंसी थी और आज फिर एक जो है कनिष्ठ सहायक की वैकेंसी निकली है। ठीक, तो अब यहाँ पर देखेंगे क्या अंतर है इसमें। इसमें जो है कुछ अंतर है कल की वैकेंसी थी उसकी अपेक्षा। ठीक है, एलिजिबिलिटी में थोड़ा अंतर है, तो यहाँ पर हम देखेंगे क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहली चीज़ कि जिसकी जो ऑनलाइन स्टार्ट है वो आपके उन्नीस बारह दो हज़ार बाईस से होंगे। कल का जो डेट थी ऑनलाइन स्टार्ट की वो अलग थी। यहाँ पर देखेंगे जो लास्ट डेट है वो आठ एक दो हज़ार तेईस है और जो संशोधन की अंतिम तिथि है वो है पंद्रह एक दो हज़ार तेईस। तो ये तो हमने देखी डेट। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि वैकेंसी है कितनी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल बासठ पदों पर ये वैकेंसी निकली है। ठीक है, कुल 62 यहाँ पर जो है पद हैं। ठीक, देख सकते हैं 62 पद यहाँ पर हैं। अब अगर हम बात करें कि ये जो वैकेंसी है तो ये कैसी है, तो दोस्तों ये अलग डिपार्टमेंट की, कल जो वैकेंसी निकली थी वो दो डिपार्टमेंट से थी, दो विभाग से, दो विभाग से थी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अवस्थापना एवं औद्योगिक विकास विभाग, ये अलग डिपार्टमेंट है और यहाँ से जो है कनिष्ठ सहायक की वैकेंसी निकली। तो बासठ पदों पर ये वैकेंसी है। आगे देखेंगे तो ये जो वैकेंसी है ये भी pet 2021 के स्कोर के आधार पर की जाएगी, इस बात को यहाँ पर आप लोग जो है याद रखेंगे। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पर देखेंगे आवेदन की प्रक्रिया, तो वो सब यही है कि वेबसाइट है U P triple S C dot G O V dot in, तो इस पर जा कर के जो है इसका ऑनलाइन आप कर सकेंगे। आगे देखते हैं यहाँ पर मेन बातें, तो अंतर क्या है कल की वैकेंसी में और आज की वैकेंसी में अगर एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे ये तो आप फीस देख सकते हैं सेम है, कल भी पच्चीस रुपये थी और आज ये जो वैकेंसी है इसमें भी पच्चीस रुपये फीस है। आगे देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यहाँ पर दिया गया है कि पद का नाम क्या है, तो कनिष्ठ सहायक है और विभाग कौन सा है, तो अवस्थापना एवं औद्योगिक विकास विभाग, ये है डिपार्टमेंट का नाम। अब दोस्तों यहाँ पर अंतर यह है कि इसकी जो एज है वो 21 से 40 साल रखी गई है, जबकि कल जो वैकेंसी थी, कल जो नोटिफिकेशन आया था कनिष्ठ सहायक का, उसकी जो एज थी वो 18 से 40 साल थी। ठीक, इसमें अंतर है, इसमें 21 से 40 साल। वेतन बैंड वही है बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, ग्रेड पे दो, दो हज़ार ग्रेड पे की ये पोस्ट है और इसके अलावा पे लेवल की बात करें तो लेवल थ्री की ये जॉब है। यहाँ पर आगे देखेंगे कैटेगरी वाइज अगर हम देखें कि कितनी वैकेंसी है तो अनारक्षित की अड़तीस है, अनुसूचित जाति की छः है, अनुसूचित जनजाति की तीन, अन्य पिछड़ा वर्ग की नौ और ई डब्ल्यू एस की छः, टोटल सिक्सटी टू। आगे देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्षैतिज आरक्षण। क्षैतिज आरक्षण की अगर हम बात करते हैं तो जो स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी हैं उनकी एक यहाँ पर वैकेंसी है और महिलाओं की अगर हम बात करते हैं तो महिलाओं की वैकेंसी यहाँ पे बारह। इस बात को जो है देख लेंगे। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर कुछ और बातें देखेंगे। अनिवार्य अर्हता की अगर हम बात करते हैं तो इसमें भी थोड़ा अंतर है। दोस्तों कल की जो वैकेंसी थी जूनियर असिस्टेंट की, उसमें क्या था, ट्वेल्थ था, इसके अलावा ट्रिपल सी था और हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग थी। इसमें अंतर क्या है, तो इसमें अंतर ये है कि आपकी ट्वेल्थ होनी चाहिए, इसके साथ ही आपका ट्रिपल सी होना चाहिए, लेकिन जो टाइपिंग है वो केवल आपकी हिंदी में होनी चाहिए। यहाँ पर दिया गया है और कितनी होनी चाहिए, तो तीस शब्द प्रति मिनट। और जो कल जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी थी उसमें जो आपकी टाइपिंग थी वो थी हिंदी में पच्चीस और इंग्लिश में तीस, लेकिन यहाँ पर जो है हिंदी की टाइपिंग दी गई है तीस शब्द प्रति मिनट। तो ये चीज़ यहाँ पर अंतर है। और अधिमानी अर्हता की अगर बात करें तो वही है, अगर प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की सेवा की है तो आपका मान्य होगा, और एनसीसी में बी प्रमाण पत्र है तो वो आपका मान्य होगा। आयु की बात करें तो वो आपको बता दिया है कि इक्कीस साल मिनिमम और चालीस साल मैक्सिमम एज है। आगे देखते हैं चयन का आधार, तो चयन का आधार इसमें क्या है, तो चयन का आधार आप देख सकते हैं। तो चयन के आधार में क्या है कि pet 2021 के आधार पर आपको जो है इसमें सेलेक्ट किया जाएगा, कुछ कैंडिडेट को जो है बुलाया जाएगा और जो आपका एग्ज़ाम है अगला वो कौन सा होगा, तो मेंस एग्ज़ाम होगा, ठीक है। उसी के आधार पर जो है आपको इसमें चयनित किया जाएगा। और यहाँ पर दिया गया है कि उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास प्राधिकरण केंद्रीय सेवा नियमावली 2018 के अनुसार जो है ये प्रक्रिया की जाएगी। परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम ये अभी जो है बताया नहीं गया है, इसमें कहा गया है कि पाठ्यक्रम और जो परीक्षा तिथि है उसके बारे में संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर देखा। आगे देखेंगे यहाँ पे, तो आगे यहाँ पर जो है, आगे यहाँ पर कुछ नहीं है, तो यही था मेन। तो आपने देखा कि वैकेंसी है यूपी से कौन सी है, कनिष्ठ सहायक की है, और जो डिपार्टमेंट है वो एक अलग डिपार्टमेंट है, कौन सा है, अवस्थापना एवं औद्योगिक विकास विभाग। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर इस नोटिफिकेशन को आपको डाउनलोड करना है तो इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर पाएंगे। Telegram channel की लिंक है और सभी लोग Telegram channel को ज्वाइन जरूर कर लें, क्योंकि इस तरह के जो नोटिफिकेशन है वो सारे आपको Telegram channel पर उपलब्ध कराए जाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.